दूसरी बीमारी जो जिसमें ये लक्षण दिख रहा है हमको, पत्ती के किनारे के साइड में एक वी आकार के लक्षण दिखते हैं, जो कि ये पीले रंग के होते हैं और ये देखते देखते ये पूरी पत्ती को कवर कर लेते हैं। इस तरह के तरीके से इसमें हम दिख रहे हैं कि नीचे की पत्तियों में इस तरह से वी शेप के एक आकार बन रहे हैं और जो ये पत्ती जो होती है किनारे से पूरी तरीके से पीली हो गई है। इस तरीके के लक्षण हम लोग अक्सर देखते हैं कि जो गोभी की फसल है, गोभी वर्ग की और भी जो फसलें हैं, जैसे पत्ता गोभी है, है गोभी है और ये आपका ब्रोकली है, इन सब के अंदर इस टाइप के लक्षण दिखते हैं। इनमें भी हम लोग देखते हैं कि किसान भाई क्या करते हैं कि उनमें नियंत्रण का सबसे प्रभावी तरीका यही हो सकता है कि जो जो पत्तियां इसमें प्रभावित पत्तियां हैं उनको हम लोग तोड़ करके खेत से हटा दे हटा हटा देते हैं। अगर ये पत्तियां अगर इस इन खेत के अंदर अगर ये पड़ी रहती हैं तो अगले वर्ष में जो फसल लगती है उनमें उसका इनाकुलम मौजूद होता है और जब अगली फसल उसमें लगती है तो पत्ती निचली पत्तियों में इनका संक्रमण शुरू होता है और देखते देखते पूरी फसल पर फैल जाता है, जिससे फसल में इसमें काफ़ी नुकसान होता है। तो किसान भाई इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि जो इस तरह का लक्षण अगर हमको दिखता है पत्ती के अंदर, उन पत्तियों को इकट्ठा करके खेत से हटाना है और इसके अंदर हम लोग दवाओं का छिड़काव भी करेंगे। इसके अंदर हम लोग कॉपर ऑक्सीक्लोराइड तीन ग्राम प्रति लीटर की दवा मार्केट में अब उपलब्ध होती है, तो इस दवा का जो है हम लोग एक ग्राम दवा तीन लीटर पानी के हिसाब से घोल बना करके इसमें हम लोग छिड़काव करेंगे, तो इससे काफ़ी हद तक हमारा ये बीमारी जो है रोक सकते हैं इन फसलों के अंदर।
तो किसान भाइयों, आज के इस भाग में आपने फूल गोभी में लगने वाले दो मुख्य रोगों के बारे में जाना और अगर आप इस प्रकार से इनका प्रबंधन करते हैं तो आप अधिक मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं व्यावसायिक तौर पर फूल गोभी में। तो अगले दिन एक अलग विषय के साथ हम हाजिर होंगे। नमस्कार।